नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ अर्चना और आप देख रहे हैं ड्रीम पफ। तो ये है मेरी हाफ के जी chocolate cake की रेसिपी, जिसको मैंने हमेशा की तरह कढ़ाई में बेक किया है और आप देख सकते हैं कि कढ़ाई में बेक की हुई हमारी super moist, super soft chocolate sponge ready है। इसे मैंने रूम टेम्परेचर पर ठंडा कर लिया। उसके बाद यहाँ पर cake बेस के ऊपर थोड़ी सी क्रीम लगानी है ताकि हमारा जो cake स्पॉन्ज है वो इधर उधर डांस ना करे। तो यहाँ इसे स्टिक कर लेना है इस तरह से। इसके बाद सादे पानी से इसकी सोकिंग लगानी है। आप चाहे तो दूध से सोकिंग कर सकते हैं या फिर कॉफ़ी वाटर से इसकी सोकिंग लगा सकते हैं। तो यहाँ मैंने प्लेन वाटर से ही सोकिंग किया है और थोड़ी सी क्रीम यहाँ पे अप्लाई की है। और आज का जो ये ऑर्डर है ये मुझे तीन सौ रुपये वाला ऑर्डर था, लेकिन मैंने फिर से इसे अपने अंदाज में तैयार किया। यानी जब ये फाइनली तैयार हो गई तो लगभग 600 ग्राम से ऊपर ही तैयार हुई। और ये आप बोनस भी कह सकते हैं अपने रेगुलर क्लाइंट के लिए। तो समझ लीजिए आज की ये cake मैंने बोनस के रूप में दिया अपने क्लाइंट को। और यहाँ पर चॉकलेट सिरप और chocolate chips को अप्लाई कर लिया मैंने, ताकि इसकी हर बाइट में एक क्रंची इफ़ेक्ट आए। और जब भी हमारी घर पर बनी हुई cake को लोग टेस्ट करते हैं तो काफ़ी तारीफ़ें लूटते हैं हम Homebaker. यकीन कीजिए आप भी इस काम को अगर घर पर करना चाहते हैं तो लगातार मेरे वीडियो को देखने के लिए सबसे पहले मेरे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, और वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और टॉप वाले हिस्से को पलट करके हमें लेना है और इसकी सोकिंग कर लेनी है अच्छी तरह से, ताकि हमारा जो चॉकलेट है वो ड्राई ना रहे। सॉरी, मेरा जो चॉकलेट स्पॉन्ज है वो ड्राई ना हो। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर भर भर के इसकी सोकिंग लगाएंगे, क्योंकि हमने डाला था बैटर बनाते समय cocoa powder, और cocoa powder पीता है ढेर सारा पानी, तो उसी हिसाब से उत-, उसे उतना ही पिलाना है जिसमें वो उसका पेट भर जाए, उल्टी करने वाला नहीं पिलाना है। और यहाँ पर इस तरह से इसकी तीसरी लेयर को भी हम लोग क्रम कोट करके सेट कर लेंगे और फिर इसी, इसे भी उसी प्रोसेस से सोकिंग लगाएंगे। तो यहाँ इस तरह से देखिए हमें सोक कर लेना है स्पॉन्ज के हर हिस्से को, ताकि कहीं से ये सूखा नहीं रहे। और इस तरह की जो chocolate cake होती है घर पर तैयार की हुई, दोस्तों यकीन कीजिए मुंह में जाते ही घुल जाती है। इतना सुपर सॉफ्ट हमारा घर पर तैयार किया हुआ cake होता है। तो यहाँ मैंने क्रम कोटिंग कर लिया है।
और अब इसके बाद क्या करना है कि फ़ाइनल फ्रॉस्टिंग होगी इसकी। तो जो बचा हुआ हमारा क्रीम है, आज मैंने 200 ग्राम नहीं 220 ग्राम क्रीम को बीट किया था, क्योंकि मुझे ऊपर में कुछ रोसेट भी बनाना था। और यहाँ पर इस तरह से ऊपरी हिस्से को कवर कर लेने के बाद अब मैं इसी क्रीम से किनारे की तरफ़ ढकेलते हुए कवर कर रही हूँ स्पॉन्ज को, ताकि हमारा जो स्पॉन्ज है वो चारों बगल से ढक जाए। और यहाँ प्लास्टिक कार्ड से मैंने इसकी कॉम्बिंग कर ली है। तो अब बारी है जो ऊपर एक्स्ट्रा क्रीम बचा है उसे कट करके हटा लेने का। इसके बाद cake बेस को कर लेना है क्लीन। और यहाँ मैं शार्प करने के लिए यूज़ कर रही हूँ अगेन जो प्लास्टिक वाली फाइल होती है उसी के कटिंग से। तो यहाँ पर इस तरह से आप देख सकते हैं हमारा जितना मैं काम बन जाए उतना मैंने शार्प कर दिया है, क्योंकि अब मुझे लगानी है इसकी चॉकलेट ड्रिपिंग। तो चॉकलेट ड्रिपिंग को मैंने तैयार कर लिया है। 50 ग्राम चॉकलेट, 50 ग्राम whipping cream को मैंने मेल्ट कर लिया, माइक्रोवेव कर लिया 12 सेकेंड के लिए। इसके बाद अब मैंने piping bag में इसे डाल लिया है और इस तरह से यहाँ पर हमें ड्रिपिंग लगा देनी है। तो ये ड्रिपिंग मेरा कैसा लग रहा है दोस्तों, एकदम बराबर यही ड्रिपिंग चाहिए। और जितना आसान है इस तरह से ड्रिपिंग डालना, उतना ही टेस्टी भी लगता है, देखने में खूबसूरत भी लगता है। हर बाइट में इसकी चॉकलेट वाली फीलिंग आएगी। तो जिसको चॉकलेट पसंद है फटाफट कर दीजिए इस वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अपना प्यार इसी तरह बरकरार रखें, ताकि मैं अगेन इस तरह की आसान वाली cake design लेकर के आपके सामने आ सकूँ। यहाँ मैंने वन एम नोज़ल से इस तरह का रोसेट निकाल लिया है किनारों में। यही रोसेट मुझे पूरे cake के ऊपर टॉपिंग कर लेना है इस तरह से। तो ये एकदम से आसान वाली cake design है दोस्तों, जिसे कोई भी बड़े आसानी से घर पर तैयार कर सकता है। सिर्फ नोज़ल को राउंड राउंड करते जाना है और यहाँ इस तरह से हमारा रोसेट हो गया तैयार। अब क्या करना है, इसके ऊपर मुझे टॉपिंग लगानी है कुछ cherry के टुकड़ों की, ताकि जो इसकी खूबसूरती है वो और भी दुगुनी हो जाए। तो आपको ये आज की एकदम से सिंपल वाली chocolate cake की डेकोरेशन कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करें। और perfect half K G chocolate cake की रेसिपी आज मैं आपके सामने लेकर आई थी, तो आप भी घर पर हाफ के जी chocolate cake को तैयार करें। मिलती हूँ मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक एंजॉय कीजिए इस रेसिपी।